हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं abhishek bhargava bhargava classes के इस youtube channel में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019। तो इसका हमने पार्ट वन कर लिया था, आज हम इसका पार्ट टू देखेंगे। कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण जो इसके अंदर में धाराएं हैं वो सारी देखेंगे। देखिए, क्योंकि इसके अंदर में जो धाराएं हैं ना वो तकरीबन 107 धाराएं हैं, तो सारी की सारी धाराएं आपको पढ़ना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। इसीलिए कुछ इंपॉर्टेंट धाराओं को ही जो है वो आज पार्ट टू के अंदर में कवर करेंगे। देखिए, ये वीडियोस जो है वो जल्दी जल्दी नहीं बनाए जा सकते, तो आप सभी से निवेदन है कि नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर में ऐसा कमेंट ना करिए कि सर जल्दी जल्दी अपलोड कर दीजिए। देखिए, ये सारा जल्दी जल्दी करने का काम नहीं है, इसको बहुत सोच समझ कर जो है वो बनाया जाता है, ठीक है। और एक बात और, यदि अभी तक आप लोगों ने टेस्ट सीरीज जो हमारी है वो ज्वाइन नहीं किया हो तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। आज से जो है वो टेस्ट स्टार्ट हो गए हैं, ठीक। तो ये 18 तारीख तक जो है वो टेस्ट चलेंगे, तो जल्द से जल्द जो है वो टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन करिए, क्योंकि वहां पर जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है वो सारे क्वेश्चन जो है वो दिए गए हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमने कहां तक कर लिया था पार्ट वन के अंदर में, तो हमने सारा जो है वो पार्ट वन के अंदर में हमने कहां तक कर लिया था, धारा 16 तक, नहीं धारा 16 जो है वो हमको स्टार्ट करना था, ठीक है। तो धारा 16 से जो है वो आज स्टार्ट करेंगे। बाकी यदि आप लोगों ने पहले पार्ट वन नहीं देखा हो तो पहले पार्ट वन जो है वो अच्छे से देख लीजिएगा और थोड़ा समझ लीजिएगा कि इसमें है क्या, ठीक है। उसके बाद में ही जो है वो स्टार्ट करिएगा पार्ट टू को। तो पार्ट टू के अंदर में बोला गया है कि जिला कलेक्टर की शक्ति। तो अब ये जिला कलेक्टर की शक्ति क्या है, देखिए आपसे क्वेश्चन डायरेक्ट ऐसे पूछा जाएगा कि जिला कलेक्टर की शक्ति कौन सी धारा में है, तो आपको बताना है कि धारा 16 में है। यदि आपसे पूछा जाए कि धारा 16 में क्या है, तो जिला कलेक्टर की शक्ति, ठीक है। लेकिन फिर भी यहां पर समझने की कोशिश करते हैं। तो देखिए, जिला कलेक्टर किसी परिवाद या केंद्रीय प्राधिकरण के आयुक्त द्वारा उसे किए गए किसी भी निर्देश पर अपनी अधिकारिता के भीतर कार्रवाई करेगा और अपनी रिपोर्ट जो है वो पेश करेगा। तो अपनी रिपोर्ट किसको पेश करेगा, तो ये रिपोर्ट जो है वो पेश करेगा केंद्रीय प्राधिकरण या प्रादेशिक कार्यालय के आयुक्त को जो है वो अपनी रिपोर्ट पेश करेगा। यदि ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए कि जिला कलेक्टर की शक्तियों के आधार पर वह अपनी रिपोर्ट किसे पेश करेगा, तो वह अपनी रिपोर्ट पेश करेगा केंद्रीय प्राधिकरण या प्रादेशिक कार्यालय के आयुक्त को जो है वो प्रस्तुत करेगा, ठीक है। यहां पर जो है वो जिला कलेक्टर जो है वो अपने जो है वो अधिकार क्षेत्र में रहकर जो है वो क्या करेगा, परिवाद की जितनी भी जानकारियां हैं या उससे उल्लंघन की जितनी भी जानकारियां हैं उस सभी को जो है वो कलेक्ट कर कर वो क्या करेगा, उसका एक रिपोर्ट बनाएगा, जिसके अंदर में हो सकता है कि मिथ्या या भ्रामक विज्ञापनों की वो जांच कर सकता है, ठीक है। और भी कई मामले हैं जैसे कि उपभोक्ता अधिकारों के उल्लंघन के विषयों में, तो वह सारे जांच करने के बाद में वो अपनी रिपोर्ट किसे पेश करेगा, तो केंद्रीय प्राधिकरण या प्रादेशिक कार्यालय के आयुक्त को। तो ये पॉइंट यहां पर नोट डाउन कर लीजिएगा, ये पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर में। इसके बाद चलते हैं धारा 24 के अंदर में। धारा 24 में ही क्यों जा रहे हैं, तो क्योंकि धारा 24 के अंदर में।
अपील के बारे में बात की गई है। अपील जो है वो एक इंपॉर्टेंट जो है वो धारा है, तो याद रखिएगा <coughs> सॉरी, धारा 24 में हमेशा अपील है, ठीक। तो उपभोक्ता संरक्षण 2019 के अंदर में धारा 24 अपील, तो डायरेक्ट भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है और घुमा फिरा के भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इसमें आपको जो नोट डाउन करने वाला चीज है उसको आप नोट डाउन जरूर करिएगा। तो यहां पर बोला गया कि धारा 20 और धारा 21 के अधीन केंद्रीय प्राधिकरण द्वारा पारित किसी आदेश से व्यथित, देखिए यदि कोई आदेश दे दिया गया है उसके ऊपर में, व्यक्ति के ऊपर में, तो वो व्यक्ति क्या करेगा, राष्ट्रीय आयोग को ऐसे आदेश की प्राप्ति के तारीख से 30 दिनों की अवधि के भीतर अपील कर सकेगा। तो आपसे जो है वो घुमा फिरा कर ये वाला जो है तारीख जो है वो पूछा जा सकता है कि 30 दिनों के भीतर ही वो क्या करेगा, वो व्यथित व्यक्ति राष्ट्रीय आयोग के पास में क्या करेगा, अपील कर सकता है। तो अपील जो है वो धारा 24 के अंदर में दिया गया है, ये आपको नोट डाउन कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आते हैं धारा 27 के अंदर में। अब धारा 27 में क्या बोला गया कि वार्षिक रिपोर्ट आदि का प्रस्तुत किया जाना, ठीक है। तो वार्षिक रिपोर्ट आदि का जो है वो प्रस्तुत किया जाना, वो आता है धारा 27 के अंदर में, ठीक है। तो धारा 27 में क्या बोला गया कि केंद्रीय प्राधिकरण प्रत्येक वर्ष ऐसे प्रारूप और ऐसे समय में जो विहित किया जाए, पूर्व वर्ष में अपने कार्यकलापों का पूर्ण लेखा देते हुए एक वार्षिक रिपोर्ट और अन्य ऐसी रिपोर्ट का विवरण तैयार करेगा जो निवेश किया जाए, और ऐसी रिपोर्ट और विवरणों की प्रतियों को केंद्रीय सरकार को अग्रेषित, अग्रेषित का मतलब होता है फॉरवर्ड किया जाएगा, ठीक है। तो यहां पर बोलने का मतलब यह है कि जो भी इनका वार्षिक रिपोर्ट होगा उसका विवरण जो है वो केंद्रीय सरकार को जो है वो फॉरवर्ड किया जाना है, ठीक। तो यही यहां पर जो है वो बताया गया है कि अपना वार्षिक रिपोर्ट जो है वो किसको फॉरवर्ड करना है, केंद्रीय सरकार को, ठीक है। अब आते हैं अध्याय चार के अंदर में। अध्याय चार जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको नोट डाउन करते चलिएगा। उपभोक्ता विवाद प्रतितोष, प्रतितोष का मतलब होता है निवारण आयोग, ठीक है। तो उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग या प्रतितोष आयोग, इसको आप बोल सकते हैं। ये अध्याय चार के अंदर में दिया गया। अब इसमें देखिए क्या क्या दिया गया है तो वो देखना है आपको। देखिए धारा 28 से स्टार्ट होगा ये अध्याय चार। अब इसमें बोला गया जिला उपभोक्ता विवाद प्रतितोष आयोग की स्थापना। अभी जिला है, फिर राज्य होगा, फिर राष्ट्रीय होगा, ठीक है। तो ये तीनों के इर्द गिर्द ही जो है वो अध्याय चार जो है वो घूमेगा, ठीक है। तो जिला उपभोक्ता विवाद प्रतितोष, प्रतितोष मतलब निवारण आयोग की स्थापना, यहां पर जिले की बात की जा रही है। अब देखिए धारा 28 के अंदर में क्या बोला गया कि राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा प्रत्येक राज्य में जिला आयोग के नाम से ज्ञात जिला उपभोक्ता विवाद प्रतितोष आयोग का गठन करेगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखते चलिएगा। ये सारे पॉइंट जो है यही तो जो इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है।
तो जिला उपभोक्ता विवाद प्रतितोष आयोग की स्थापना कौन करेगा? राज्य सरकार अधिसूचना जारी कर कर करेगा, ठीक है। परंतु राज्य सरकार यदि उचित समझे तो किसी जिले में एक से अधिक जिला आयोग स्थापित कर सकता है। ये पॉइंट को भी नोट डाउन करिए। स्टेटमेंट वाले क्वेश्चनों में ये पूछा जा सकता है, तो आपको ये थोड़ा सा पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है। अब यहां पर क्या बोला गया है, राज्य सरकार तो अधिसूचना जारी कर कर प्रत्येक जिला में आयोग जो है वो गठन कर लेगा, जिसको बोला जाएगा जिला उपभोक्ता विवाद प्रतितोष या निवारण आयोग का गठन, ठीक है। कौन करेगा? राज्य सरकार। लेकिन यहां पर राज्य सरकार का एक और चीज बोला गया कि यदि राज्य सरकार उचित समझे तो वो क्या कर सकता है, एक जिले में एक से अधिक जिला आयोग स्थापित कर सकता है, ठीक है। प्रत्येक जिला आयोग निम्नलिखित से मिलकर बनेगा। अब ये जो जिला आयोग बनेगा, जिसको हम कहेंगे जिला उपभोक्ता विवाद प्रतितोष आयोग, यहां पर किससे मिलकर बनेगा ये? तो ये मिलकर बनेगा अध्यक्ष, इसमें एक अध्यक्ष होगा और दो सदस्य होंगे। इसको भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। ये आईएमपी है, एक अध्यक्ष होंगे और दो क्या होंगे, सदस्य होंगे, ठीक है। ये ही दिया गया है धारा 28 के अंदर में, ठीक है, जिला उपभोक्ता, ठीक, प्रतितोष आयोग। अब इसके बाद में धारा 29 में चलते हैं। धारा 29 में क्या दिया गया, अब जो जिला आयोग बना है, ठीक है, जो जिला आयोग या उपभोक्ता आयोग प्रतितोष बना है जिला वाला, तो इसमें जो है वो अध्यक्ष और सदस्य की अर्हताएं क्या होंगी, उनकी क्वालिफिकेशन क्या होंगी और ये कौन डिसाइड करेगा, ये यहां पर बताया गया है। तो कौन डिसाइड करेगा ये, तो ये डिसाइड करेगा केंद्र सरकार। ये जो जिला आयोग होगा इसके अध्यक्ष और जो सदस्य होंगे इनका क्वालिफिकेशन कौन डिसाइड करेगा, तो वो डिसाइड करेगा केंद्र सरकार। केंद्र सरकार क्या करेगा, केंद्र सरकार एक अधिसूचना द्वारा जिला आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की अर्हता, भर्ती की पद्धति, नियुक्ति की प्रक्रिया, पदावधि, त्यागपत्र, पद से हटाने का उपबंध करने के लिए उपबंध कर सकेगी। ये पॉइंट एकदम नोट डाउन कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो केंद्र सरकार करेगा। लेकिन धारा 30 में क्या बोला गया कि जिला आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का वेतन, भत्ते और सेवा के अन्य शर्तें, ये कौन करेगा, तो ये राज्य सरकार करेगा। तो ये पॉइंट दोनों को नोट डाउन कर लीजिएगा कि उनके क्वालिफिकेशन की बात आएगी तो जिला आयोग के क्वालिफिकेशन मतलब अध्यक्ष और सदस्यों की तो केंद्र सरकार अधिसूचना जारी करके करेगा, लेकिन जब उनके वेतन और भत्तों की बात की जाएगी और अन्य शर्तों की बात की जाएगी तो वो राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा जिला आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों के वेतन और भत्ते तथा सेवा के अन्य निबंध और शर्तों का उपबंध करने के लिए नियम बनाएगी, ठीक है। तो ये दोनों चीजों को जो है वो याद रखना है आपको, इसको शॉर्ट नोट्स बनाकर अपने कॉपी में लिख लीजिए, ठीक है। अब आते हैं अधिकारिता। अधिकारिता क्या होता है, ठीक है, यहां पर क्या है, कुछ चेंज हुआ है जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये जो चेंज हुआ है इसमें क्या-क्या चीजें चेंज हुई है उनको आपको क्या करना है, कॉपी में नोट डाउन कर लेना है, ठीक है। तो नोट डाउन करिए यहां पर कि अधिकारिता 30 दिसंबर 2021 को केंद्र सरकार द्वारा अधिसूचना जारी करके अधिकारिता आयोग उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 नवीनतम आदेश जो 2021 में आया हुआ है, ठीक है। तो नवीन जो बना हुआ है इसके अनुसार क्या चेंज किया गया, तो जिला आयोग में पहले जो है उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 के तहत एक करोड़ रुपए तक के अधिनियम या अधिनियम के अनुसार होता था, मतलब एक करोड़ तक के वो निपटानन के लिए लेते थे केस, ठीक है, जिला आयोग में एक करोड़ तक के। लेकिन अभी क्या कर दिया गया, नवीन आदेश जो कि 30 दिसंबर 2021 को केंद्र सरकार द्वारा अधिसूचना जारी कर कर इसको 50 लाख कर दिया गया है, ठीक है। कितना कर दिया गया है, 50 लाख तक कर दिया गया है, जो कि पहले एक करोड़ तक का था। अब इसी में यदि राज्य आयोग यदि पूछ लिया जाए इसकी अधिकारिता का, तो यहां पहले था एक करोड़ से 10 करोड़ रुपए तक, लेकिन अभी नवीनतम में क्या कर दिया गया कि 50 लाख से 2 करोड़ कर दिया गया। ये आगे हम बता देंगे। उसके बाद राष्ट्रीय आयोग में 10 करोड़ के ऊपर था, लेकिन अभी जो है वो यहां पर इसमें नवीनतम आदेश के अनुसार 2 करोड़ से अधिक हो गया है, ठीक है। तो ये कुछ चेंज हुए हैं, तो इन इस पॉइंट को हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। ये एग्जाम में डायरेक्ट आपसे पूछा जा सकता है अधिकारिता के ऊपर में, ठीक है। इसके बाद आगे चलते हैं धारा 36 की तरफ। तो धारा 36 में बोला गया जिला आयोग के समक्ष कार्रवाई, जो जिला आयोग है उसके समक्ष कार्रवाई किस प्रकार होगी, तो जिला आयोग के समक्ष प्रत्येक कार्रवाई जो होगी वो आयोग के अध्यक्ष और कम से कम एक सदस्य द्वारा साथ में बैठकर संचालित की जाएगी। अभी यहां पर देखिए एक अध्यक्ष होते हैं और दो सदस्य होते हैं, ठीक है। लेकिन यहां पर क्या बोला कि जिला आयोग के समक्ष कार्रवाई कैसे होगी, तो कार्रवाई के टाइम पर अध्यक्ष और कम से कम एक सदस्य का होना अनिवार्य है। ये धारा 36 के अंदर में बताया गया है। अब आते हैं धारा 28 के अंदर में परिवाद के ग्रहण होने पर प्रक्रिया। जो परिवाद है जिसको दाखिल किया है परिवादी ने, तो उसके ग्रहण होने की जो प्रक्रिया है वो बताई गई है धारा 38 के अंदर में। तो यहां पर बताया गया है कि जिला आयोग किसी परिवाद को ग्रहण करने या माध्यकता द्वारा निर्धारण करने में असफल होने की दशा में माध्यकता के निर्देशित मामले में ऐसे परिवाद पर आगे कार्रवाई करेगा जिसमें यदि परिवाद किसी माल, माल मतलब गुड्स, गुड्स मतलब सामान, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा कि परिवाद जो है वो किसी माल या गुड्स से संबंधित है तब जिला आयोग आएगा। ग्रहण किए गए परिवाद की एक प्रति उसके ग्रहण करने की तिथि से, ये नोट डाउन कर लीजिएगा कि ग्रहण करने की तिथि से 21 दिन के भीतर परिवाद में वर्णित विरोध पक्षकार को यह निर्देशित करेगा कि वह 30 दिन की अवधि या 15 दिन से कम और आगे अधिक ऐसी बढ़ाई गई अवधि के भीतर जो मंजूर की जाए उस मामले में अपना पक्ष प्रस्तुत करे, ठीक है। तो यहां पर देखिए उतना समझने का नहीं है, बस आप इसको याद रखिएगा कि धारा 38 के अंदर में परिवाद को ग्रहण कर ग्रहण होने पर प्रक्रिया की जाती है, वही यहां पर जो है वो बताया गया है, ठीक है। और कुछ कुछ पॉइंट जो यहां पर है, जैसे कि परिवाद जो होगा वो माल या गुड से संबंधित होगा तो जिला आयोग आएगा, ठीक है। और ये तिथि थोड़ा सा याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद चलते हैं धारा 41 के अंदर में जिला आयोग के आदेश के विरुद्ध अपील। अब जो जिला आयोग है उसके आदेश के विरुद्ध अपील कहां की जा सकेगी, तो देखिए यहां पर बोला गया है, ये याद रखिएगा अपील वाला, ठीक है, ये आईएमपी है।
अब ये जो जिला आयोग हमने जो ऊपर बनाया, ठीक है, मतलब इसके बारे में सारा पढ़ा, ठीक, तो इसमें जो है वो अब आदेश जारी करने के बाद में क्या होगा, तो जिला आयोग द्वारा किसी आदेश से व्यथित व्यक्ति, अब ये आदेश तो दे दिया गया लेकिन जो व्यथित व्यक्ति व्यक्ति है उसको अपील करना है, तो वो कैसे करेगा, तो ऐसे आदेश की तारीख से 45 दिनों के भीतर या अवधि के भीतर वह अपील कर सकेगा। किसको, राज्य आयोग को वह अपील कर पाएगा। जिला आयोग द्वारा किसी भी आदेश से व्यथित व्यक्ति क्या करेगा, 45 दिनों के भीतर में अपील कर सकेगा। कहां पर, राज्य आयोग को अपील कर सकेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन कर लीजिएगा। उसके बाद अब आगे चलते हैं <coughs> धारा 42 के अंदर में। अब धारा 42 में देखिए क्या बोला गया है, तो राज्य उपभोक्ता विवाद प्रतितोष आयोग की स्थापना। अभी हमने ऊपर क्या पढ़ा, जिला जिला उपभोक्ता विवाद प्रतितोष आयोग। अब हम क्या पढ़ रहे हैं, राज्य उपभोक्ता विवाद प्रतितोष आयोग की स्थापना। तो ये धारा 42 से स्टार्ट होती है, ठीक है। अब यहां पर क्या बोला गया देखिए, राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा राज्य में उपभोक्ता विवाद प्रतितोष आयोग की स्थापना करेगी। कौन करेगा, राज्य सरकार। राज्य आयोग साधारण राज्य की राजधानी में कार्य करेगा। ये वाला एक पॉइंट हो गया। राज्य आयोग में निम्नलिखित से मिलकर बनेगा, तो किससे किससे मिलकर बनेगा, जिला आयोग कैसे बना था, वो एक अध्यक्ष और दो सदस्यों से मिलकर बना था। ये कैसे बनेगा, एक अध्यक्ष और चार अन्य सदस्य जो केंद्रीय सरकार के परामर्श से विहित की जाएंगी। तो एक अध्यक्ष और चार अन्य सदस्य से मिलकर बनेगा राज्य उपभोक्ता विवाद प्रतितोष, ठीक है। तो ये नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। यहीं पर यही कुछ चीजें हैं जो एग्जाम में पूछी जाती हैं, ठीक है। अब इसमें देखिए, राज्य आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की अर्हताएं, पहले हमने जिला आयोग में पढ़ा था वैसी अर्हताएं यहां पर भी हम पढ़ रहे हैं। तो यहां पर भी जो है वो केंद्र सरकार ही क्या करेगी, राज्य आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति के लिए अर्हताएं, भर्ती की पद्धति, नियुक्ति की प्रक्रिया, पदावली, उनके त्याग पत्र, उन्हें हटाए जाने हेतु उपबंध करने के लिए अधिसूचना या नियम बनाएगी। केंद्र सरकार ही बनाएगी इसके लिए भी, राज्य आयोग के लिए, ठीक है। अब यहां पर धारा 44 में आते हैं, तो धारा 44 में क्या बोला गया, राज्य आयोग के अध्यक्ष और सदस्य के वेतन भत्ते और सेवा, अन्य निबंधन और शर्तें। तो ये राज्य आयोग में राज्य ही करेगा, राज्य सरकार ही आयोग के अध्यक्ष और सदस्य के वेतन और भत्तों को जो है वो डिसाइड करेगा, ठीक है, हेतु उपबंध और अधिसूचना और नियम बनाएगा, ठीक। अब आते हैं धारा सैंतालीस के अंदर में आयोग की अधिकारिता। अभी हमने अधिकारिता में आपको बता दिया कि अधिकारिता में क्या चेंज हुआ है, ठीक है। तो देखिए, उन परिवादों को ग्रहण करने जिसमें प्रतिफल के रूप में संताय माल सेवा मूल्य एक करोड़ से अधिक है किंतु दस करोड़ से अधिक नहीं है, ये पहले था 2019 के अधिनियम के तहत था, ठीक है। लेकिन जब 30 सितंबर 30 दिसंबर 2021 को अधिसूचना जारी करके अधिकारिता को क्या कर दिया गया, 50 लाख से 2 करोड़ कर दिया गया, ठीक है। तो ये पॉइंट को याद रखिएगा, ये पहले भी मैंने बताया हुआ आप लोगों को, ठीक है, कि कितना कर दिया गया था राज्य आयोग के लिए, पहले कितना था, एक करोड़ से लेकर दस करोड़ तक के लिए था, लेकिन अभी जो है वो कितना कर दिया गया, पचास लाख से दो करोड़ जो है वो कर दिया गया है। तो इसको याद रखिएगा, ठीक है।
उसके बाद चलते हैं धारा इक्यावन की तरफ, राष्ट्रीय आयोग को अपील। अब राष्ट्रीय आयोग को अपील कैसे की जाएगी? तो राज्य आयोग द्वारा किसी आदेश से व्यथित व्यक्ति जो है वो क्या करेगा, तारीख से 30 दिनों की अवधि के भीतर जो है वो राष्ट्रीय आयोग को अपील कर सकेगा। इससे पहले हमने कितना देखा था, जिला वाले में 45 दिन देखा था, लेकिन यहां पर कितने दिन है, 30 दिन है, ठीक है। तो इसको नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा कि यहां पर जो है वो 30 दिन है, लेकिन जिला में 45 दिन था जिला आयोग में, ठीक है। अब आते हैं धारा बावन, अपील की सुनवाई, ठीक है। धारा बावन में अपील की सुनवाई जो है वो दिया गया है। तो अपील की सुनवाई में क्या है, देखिए, राज्य आयोग या राष्ट्रीय आयोग के समक्ष फाइल की गई अपील को ग्रहण किए जाने की तारीख से 90 दिनों के भीतर निपटारन करने, मतलब 90 दिनों के भीतर जो है वो निपटान करना ही पड़ेगा। किसके लिए? जो अपील लिया गया है राज्य आयोग या राष्ट्रीय आयोग के समक्ष, तो उसके निपटारण के लिए 90 दिन की अवधि जो है वो डिसाइड की गई है, ठीक है। अब आते हैं धारा तिरपन के अंदर में। धारा तिरपन में देखिए क्या बोला गया। तो धारा तिरपन में राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद प्रतितोष आयोग की स्थापना। अभी हमने ऊपर देखा जिला, फिर हमने देखा राज्य, अब हम देख रहे हैं राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद प्रतितोष आयोग की स्थापना। अब ये कौन करेगा? तो ये भी करेगा केंद्र सरकार। केंद्र सरकार अधिसूचना द्वारा राष्ट्रीय आयोग के नाम से ज्ञात राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद प्रतितोष आयोग की स्थापना करेगा। इससे पहले दोनों कौन कर रहा था? राज्य। अभी कौन कर रहा है? केंद्र, क्योंकि ये राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद प्रतितोष है। अब यहां पर देखिए धारा चौवन के अंदर में राष्ट्रीय आयोग की संरचना। अब यहां पर क्या है, तो राष्ट्रीय आयोग निम्नलिखित से मिलकर बनेगा, एक अध्यक्ष चार अन्य सदस्य। जैसे राज्य आयोग में भी एक अध्यक्ष और चार अन्य सदस्य थे, वैसे ही राष्ट्रीय आयोग में भी एक अध्यक्ष और चार अन्य सदस्य हैं, ठीक है। लेकिन यहां पर कुछ चीजें जो है वो चेंज हुई है, जैसे कि धारा पचपन राष्ट्रीय आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की अर्हताएं आदि। तो अर्हताएं कौन डिसाइड करता है? केंद्र सरकार। केंद्र सरकार अधिसूचना द्वारा राष्ट्रीय आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की जो है वो ये हड़ताल नहीं है, अर्हताएं हैं। अर्हताएं नियुक्त करती है, निबंधन, वेतन, भत्ते, त्याग, हटाना, हटाए जाना, सेवा, ये सारा जो है वो राज्य, राष्ट्रीय आयोग का केंद्र सरकार ही करता है, ठीक। पद ग्रहण करने से पांच वर्ष तक, अब इसका मतलब क्या है ये देखिए, तो जो ये अध्यक्ष और जो सदस्य होंगे इनके पद ग्रहण करने से पांच वर्ष तक या अध्यक्ष की दशा में सत्तर वर्ष की आयु तक, ठीक है। समय जो सीमा यहां पर तय की गई है, यहां पर बोला गया अध्यक्ष के लिए सत्तर वर्ष की आयु तक और किसी अन्य सदस्य के लिए सड़सठ वर्ष की आयु से अधिक ना हो, ठीक है। जब भी वो क्या करें, इस आयोग में अध्यक्ष और सदस्य बनेंगे, तो ये यहां पर उनके आयु के संबंधित में और उनके पद ग्रहण करने के पांच वर्ष तक, ठीक है, तो ये दिया गया है यहां पर।
उसके बाद आते हैं धारा अट्ठावन के अंदर में राष्ट्रीय आयोग की अधिकारिता। अब राष्ट्रीय आयोग की अधिकारिता क्या है? तो उन परिवाद, ये परिवाद है, सॉरी, परिवाद को ग्रहण करना जिसमें प्रतिफल के रूप में संदर्भ सेवाएं या उनका मूल्य 10 करोड़ से अधिक हो, ये 2019 के अधिनियम के तहत था। लेकिन जो नया चेंज किया गया 30 दिसंबर 2021, हम बार-बार इसलिए बता रहे हैं क्योंकि ये आपको याद हो जाए, केंद्रीय सरकार जो है वो 30 दिसंबर 2021 को अधिसूचना जारी कर कर इसका मूल्य जो है वो 2 करोड़ से अधिक कर दिया गया है, ठीक है। तो ये चेंज हुए हैं तो इनको याद रखिएगा। अब आते हैं धारा सड़सठ के अंदर में राष्ट्रीय आयोग के आदेश के विरुद्ध अपील। देखिए सेम सेम है सारा चीज, तो आसानी से याद हो जाएगा आपको, खाली कुछ कुछ चीजों को आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। तो राष्ट्रीय आयोग के आदेश के विरुद्ध अपील, राष्ट्रीय आयोग द्वारा किए गए आदेश से व्यथित कोई व्यक्ति आदेश की तारीख से 30 दिन की अवधि के भीतर ऐसे आदेश के विरुद्ध उच्चतम न्यायालय को अपील कर सकेगा। अब राष्ट्रीय आयोग के ऊपर कोई आयोग तो है नहीं, तो वो क्या करेगा, उच्चतम न्यायालय को जो है वो अपील करेगा। कितने दिनों के अंदर में? 30 दिनों के अंदर में। तो ये अपील वाली जो डेट है ना, इनको हमेशा याद रखिएगा कि राष्ट्रीय आयोग में, राज्य आयोग में या जिला आयोग में जो व्यथित व्यक्ति है वो अपील कितने दिनों के भीतर और किसको कर सकता है, ठीक है। तो यहां पर जो है वो राष्ट्रीय आयोग से ऊपर कुछ नहीं है, तो राष्ट्रीय आयोग से यदि ऊपर कुछ नहीं है तो वो किसको करेगा, उच्चतम न्यायालय को जो है वो अपील करेगा, ठीक है। अब आते हैं धारा बहत्तर के अंदर में। धारा बहत्तर जो है वो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है क्योंकि इसके अंदर में है आदेश के अनुपालन के लिए शास्ति, शास्ति को कहते हैं दंड। तो कोई व्यक्ति जिला आयोग, राज्य आयोग, राष्ट्रीय आयोग द्वारा दिए गए किसी आदेश का अनुपालन करने में असफल रहता है, ऐसी अवधि में कारावास से जो कि एक माह से कम नहीं होगी किंतु तीन वर्ष तक हो सकेगी, और जुर्माना जो है वो पच्चीस हजार से कम का नहीं होगा किंतु एक लाख तक का हो सकेगा, दोनों से दंडनीय होंगे। तो ये हो गया आपका धारा बहत्तर तक। तो धारा बहत्तर तक हमने इंपॉर्टेंट धाराएं सारे कर ली, ठीक है। अब इसके बाद में जब अध्याय पांच शुरू करेंगे तो उसके अंदर में देखेंगे मध्यस्थता, ठीक है। तो यहां तक जो है वो आप अपना जो है वो नोट्स बना लीजिए, जितना भी बोला गया, जितना भी आपको समझाया गया। तो इसमें सिर्फ आपको जिला, राज्य और राष्ट्रीय, ये तीनों के बारे में उनके क्वालिफिकेशन, उनकी अर्हताएं, उनके जो है आदेश के विरुद्ध अपील और यही सारे चीज जो है यहाँ पर बताया गया है, ठीक। तो इनको जो है वो नोट डाउन कर लीजिए अच्छे से, अपने अनुसार जो है वो नोट्स बना लीजिए। आज के वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय भारत।